हाय कैसे हो my dear lovely fans, आपके आप सब ठीक होंगे, मैं भी एकदम ठीक हूँ। तो इस मार्केट का जो हालात है वो और भी ज़्यादा टूट चुका है। जब मैंने रात को वीडियो अपलोड किया था तभी के टाइम में जो मार्केट है ठीक ठाक ही चल रहा था, थोड़ा सा इंक्रीज होते हुआ नज़र आ रहा था। लेकिन गाइस आज के इस दिन में जब सुबह लगभग पाँच बजे मैंने मार्केट चेक किया तभी की टाइम में जो मार्केट ठीक ठाक ही चल रहा था, लेकिन जैसे साढ़े पाँच बजा तभी से लेकर मार्केट धीरे धीरे टूट रहा है, यानी कि मार्केट धीरे धीरे नीचे की तरफ जा रहा है। गाइस मार्केट का केप आप देखो कि कितना ज़्यादा टूट चुका है, 135 ट्रिलियन पर अभी जो मार्केट का केप आ चुका है। बीटीसी का हालात देखोगे तो कहीं ना कहीं आपका दिमाग घूम जाएंगे। जो बीटीसी का हालात है काफ़ी ज़्यादा टूट चुका है, इथेरियम का हालात भी काफ़ी ज़्यादा टूट चुका है। कार्डानो का प्राइस आप देखो कि 150 रुपीज़ पर आ चुका है। जो कौन का जो कार्डानो कॉइन का प्राइस है दो सौ पंद्रह रुपये पर था, दो सौ इक्कीस रुपये पर था कुछ दिन पहले। वो कार्डानो का जो प्राइस है अभी आज के दिन में एक सौ पचास रुपये पर हमको देखने के लिए मिल रहा है। एक्सआरपी कॉइन का जो प्राइस है काफ़ी ज़्यादा टूट चुका है। सोलाना कॉइन का प्राइस लगभग सत्रह हज़ार पर गया था, आज के दिन में हमको नौ हज़ार नौ सौ सत्तर रुपया पर देखने के लिए मिल रहा है। देखो गाइस अभी जो मार्केट का हालात है इतना तेज़ी से नीचे की तरफ जा रहा है, कहीं ना कहीं अभी सभी लोग डीमोटिवेट हो चुके हैं मार्केट को लेकर, क्रिप्टो करेंसी मार्केट पे पैसा इन्वेस्टमेंट करके। लेकिन गाइस आज की इस वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूं कि मार्केट किस रीजन से नीचे की तरफ जा रहा है, क्या ऐसा कोई बैड न्यूज़ निकल के आ गया जिसके कारण से मार्केट नीचे की तरफ जा रहा है, और बीटीसी के अंदर अभी क्या हो रहा है। कल के दिन के लिए तो बीटीसी का अच्छा खासा सपोर्ट बना था फोर्टी टू पर, लेकिन आज के दिन में बीटीसी का हालत क्या है पूरी तरह से हम एनालिसिस करने वाला है। गाइस अभी तक अपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिए, और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो लगातार देखने के लिए अभी तक आपने हमारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर क्लिक कर दीजिए ताकि ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो आपको लगातार मिलता रहेगा। हमारा एक ऑफिशियल telegram channel है जहां पर मैं क्रिप्टो करेंसी से रिलेटेड कोई भी अपडेट हो, कोई भी हिंट हो, कब कौन से कौन से को बाई करना है, कब सेल करना है, किसके अंदर आपको शॉर्ट टाइम इन्वेस्टमेंट करना है, किसके अंदर आपको लॉन्ग टाइम इन्वेस्टमेंट करना, कौन सी कॉइन के अंदर कितना दिन के लिए पैसा लगाना है, सबको उसके बारे में मैं बिल्कुल फ्री में आप लोगों को गाइड करता रहता हूँ। अगर आपको क्रिप्टो करेंसी मार्केट से ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट लेना है, साथ ही साथ थोड़ा बहुत नॉलेज भी लेना है, तो आप जो हमारा ऑफिशियल telegram channel को ज्वाइन कर सकते हो, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी गई है। आज के दिन में बीटीसी का हालात आप देख सकते हो कि बीटीसी का जो हालात है काल की काल के टाइम से यहाँ से टूट रहा था, लेकिन गाइस रात में जब मार्केट थोड़ा सा ठीक हुआ था तो उसका प्राइस थोड़ा सा ऊपर गया था। लेकिन गाइस अभी के टाइम में वापस जो कि जो बीटीसी का प्राइस डाउन की तरफ जाते हुए हमको नजर आ रहा है। देखो गाइस यहाँ से जब बीटीसी का प्राइस डाउन की तरफ जा रहा है, ये लगभग साढ़े पाँच बजे से लेकर जा रहा है, अभी अभी जो टाइम है अभी सात बजने वाला है। तो गाइस अभी के बीच में जो कि जो वो बीटीसी के अंदर इतना तेजी से प्राइस डाउन की तरफ जा रहा है, लेकिन गाइस काल के मैंने टेलीग्राम पर भी मैंने अपडेट दिया था और वीडियो पर भी मैंने बोला था कि जो अभी जो बीटीसी का सपोर्ट है फोर्टी टू पर बनता है, लेकिन गाइस अभी जो अभी भी जो बीटीसी का प्राइस है फोर्टी टू को क्रॉस करके नीचे की तरफ नहीं गया है। यहाँ पर हमको एक पॉजिटिव पॉइंट साफ साफ नजर आ रहा है, जो कि जो बीटीसी का प्राइस डाउन होने के बावजूद भी जो बीटीसी का प्राइस ने 42 को क्रॉस करके डाउन की तरफ नहीं गया। और यहाँ पर आप एंड में एक बार नजर डाल के देखोगे जो कि यहाँ पर अभी ग्रीन कैंडल बन रहा है। हो सकता है कि अभी 42 को क्रॉस करके बीटीसी का प्राइस आगे भी जा सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा चांसेस है आगे जाने का। अदरवाइज अगर 42 को भी क्रॉस करके नीचे की तरफ आ जाता है तो क्रिप्टो करेंसी मार्केट पूरी तरह से और भी ज़्यादा डाउन जा सकता है। लेकिन गाइस यहाँ पर चांसेस काफ़ी ज़्यादा कम बनता है कि बीटीसी का प्राइस 42 को क्रॉस करके नीचे की तरफ आए। अभी चांसेस ज़्यादा है कि 42 को क्रॉस करके ऊपर की तरफ जाने के लिए। गाइस अभी हम बढ़ते हैं न्यूज़ की तरफ, क्या न्यूज़ मार्केट की तरफ से निकल के आया एक बार चेक कर लेते हैं। गाइस यहाँ पर हमको एक न्यूज़ देखने के लिए मिल रहा है। गाइस ये जो न्यूज़ है साउथ कोरिया की तरफ से ये जो न्यूज़ निकल के आया, अभी साउथ कोरिया के अंदर यहाँ पर आप देख सकते हो कि फाइव मिलियन डॉलर्स को मतलब अभी जब्त किया है, यानी कि सीज किया है उसको। और उसका जो पैसा था लगभग थाउजेंड सिक्स सिक्सटी वन लोगों का पैसा था, उसको अभी पूरी तरह से जब्त कर लिया। यानी कि इधर कुछ मतलब हुआ था कि साउथ कोरिया के अंदर जो जो ये जो थाउजेंड सिक्स सिक्सटी वन लोग हैं उनको मतलब कुछ पेड नहीं किया था, अनपेड के कारण अभी जो उनका जो क्रिप्टो करेंसी पैसे को जब्त कर लिया, यानी कि सीज कर लिया। तो गाइस यहाँ से आप सोच सकते हो कि ये यहाँ पर हमको एक बैड न्यूज़ जैसा हमको यहाँ पर देखने के लिए मिल रहा है। देखो इस आज के दिन में जो मार्केट का हालात ठीक ठाक नहीं है और दूसरी तरफ से ये सब जो न्यूज़ निकल के आ रहा है कि उधर सीज हो गया, उधर मनी लॉन्ड्रिंग हो गया, उधर हैक हो गया, लेकिन गाइस ये सब की न्यूज़ के कारण में मार्केट और भी ज़्यादा नीचे जा रहा है। देखो गाइस कभी-कभी तो ऐसा होता है जब मार्केट डाउन की तरफ जाते हैं तो पता नहीं है कहाँ से बैड न्यूज़ निकल के आ जाता है। जब मार्केट अप होते हैं तो गुड न्यूज़ निकल के आते हैं। देखो जब मार्केट डाउन की तरफ जाते हैं तो लोग क्या ऑलरेडी डीमोटिवेट रहते हैं, पैनिक में रहते हैं, तो उसका फ़ायदा उठाने के लिए बैड न्यूज़ निकल के आते हैं, लोग और भी ज़्यादा डीमोटिवेट हो जाते हैं, और भी ज़्यादा पैनिक हो जाते हैं। फिर लोग सोचते हैं कि डिसाइड कर लेते हैं कि अभी तो मैं अपना कॉइन को सेल कर दूंगा। जैसे सेल कर देते हैं मार्केट और भी ज़्यादा डाउन चला जाता है, फ़ायदा बड़े-बड़े लोगों का हो जाता है, हमारा कुछ भी फ़ायदा नहीं होता। लेकिन गाइस क्रिप्टो करेंसी मार्केट चाहे कितना भी डूब जाए, कितना भी डाउन जाए, आपको डीमोटिवेट बिल्कुल भी नहीं होना है। अपना कॉइन्स को लॉस में आपको कभी भी सेल नहीं करना है। मार्केट जैसे ही पंप होगा आपका सभी लॉस रिकवर हो जाएंगे। मार्केट के पीछे टेंशन लेते लेते आपको अपना कॉइन को कभी भी सेल नहीं करना है, चाहे आज के दिन के बात करो, चाहे आने वाले टाइम में मार्केट और भी ज़्यादा क्रैश हो, कभी भी अपना कॉइन को लॉस में और पैनिक में आपको सेल नहीं करना है। जैसे आज की इस वीडियो में इतना ही अपडेट था। आई होप कि आप पूरी तरह से समझ गए होंगे और वीडियो आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आए होंगे। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना मत भूलना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। अभी के लिए इतना ही था, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, thanks for watching, love you my dear family, all the best, अपना ध्यान रखना।